इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Citrolite-A Herbal Alkalizer में मूत्रवर्धक गतिविधि होती है जो हानिकारक विषाक्त पदार्थों और रोगजनकों को फ्लश करने में मदद करती है। यह मूत्र पथ के संक्रमण से राहत दिलाने में मदद करता है और इन संक्रमणों के कारण होने वाली सूजन को कम करता है। इसमें रोगाणुरोधी, मूत्रवर्धक, विरोधी भड़काऊ, एंटीस्पास्मोडिक और एनाल्जेसिक गुण हैं। ये गुर्दे की कार्यप्रणाली में सुधार करने में मदद करता है, सूजन को कम करता है और विषाक्त पदार्थों के उन्मूलन का समर्थन करता है। यह मूत्र उत्पादन को नियंत्रित कर सकता है और गुर्दे को फिर से जीवंत कर सकता है। नियमित सिर्फ औसत मूत्र पीएच संतुलन बनाए रखने में मदद करता है और उचित पेशाब को बढ़ावा देता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, Citrolite-A सिरप में पाई जाने वाली शक्तिशाली जड़ी बूटियां पथरी को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देती हैं और फिर उन्हें बाहर निकाल देती हैं। दो, ये गुर्दे की पथरी की पुनरावृत्ति को कम करता है। ये पथरी से जुड़े दर्द को भी दूर करता है। यह मूत्र पथ के सूजन वाले म्यूकोसा को शांत करता है, जो मूत्र पथ के संक्रमण के लक्षणों को कम करता है, विशेष रूप से जलन। तीन, यह एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो मूत्र पथ को ऑक्सीडेटिव तनाव और क्षति से बचाने में मदद करता है। यह मूत्र के बादलपन को कम करता है और मूत्र की दुर्गंध को समाप्त करता है, जो संक्रमण के कारण मौजूद हो सकता है। चार, ये किडनी के कार्य में सुधार करता है, सूजन को कम करता है और विषाक्त पदार्थों को खत्म करता है। यह मूत्र उत्पादन को बढ़ाता है और गुर्दे को फिर से जीवंत करता है। पाँच, Citrolite-A सिरप का नियमित उपयोग सामान्य मूत्र पीएच संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है और उचित पेशाब को बढ़ावा देता है। छह, सामान्य मल त्याग को बहाल करके Citrolite-A सिरप मूत्रवाहिनी पेरिस्टालिसिस को सामान्य करता है और पथरी के मार्ग को सुगम बनाता है। ये क्रिस्टलॉइड कोलॉइड संतुलन को भी बनाए रखता है और मूत्र पथरी की पुनरावृत्ति को रोकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।